तो हेलो बच्चों, नवाबा यूट्यूब चैनल के Board Aabha सेक्शन में स्वागत है बच्चों। तो बच्चों आज हम आपको जो विज्ञान का पेपर है मॉडल सेट पेपर फोर जारी हो गया, आपको पता होगा जैक बोर्ड का क्लास टेंथ का, तो उसका सॉल्यूशन लेकर आए। बहुत ही अच्छे तरीके से सॉल्यूशन कराऊंगा, आपको बहुत ही मजा आने वाला है हमारे साथ। चलिए चलिएगा हमारे साथ, चलते करते हैं। समय घंटा आपको तीन घंटा मिलेगा एग्जाम में, याद रखिएगा। अस्सी मार्क्स का पेपर रहेगा, है ना। और छब्बीस बावन मार्क का आपका ये है, तो छब्बीस को बावन को दो से भाग दीजिएगा तो भौतिकी आपका छब्बीस नंबर का हो गया, ट्वेंटी सिक्स नंबर का, और रसायन केमिस्ट्री आपका ट्वेंटी सिक्स नंबर का हो गया। सबसे ज़्यादा आपको बायोलॉजी से रहेगा, जीव विज्ञान से, है ना। किस तरह से पेपर है देख लीजिए एक बार, और इन सारी चीज़ों को एक बार देख लीजिए ताकि एग्जाम पेपर एग्जाम में आपको इन सभी चीज़ों को समझने में ज़्यादा देर ना लगे। वहाँ पर जाइएगा तो सीधे क्वेश्चन पेपर आप कर पाइएगा। तो एक बार पढ़ लीजिए, इसी तरह से सेम चीज़ वहीं पर लिखा हुआ रहेगा एग्जाम में। तो चलिए भौतिकी एवं रसायन का ग्रुप ए पार्ट देखते हैं और सॉल्यूशन करते हैं। अगर अभी तक आप बच्चों हमारे Telegram Group से नहीं जुड़े तो Telegram Group से जुड़ जाइए, जो कि नाम है Board Aabha JAC Board. इसका लिंक मैंने दे दिया है, ग्रुप का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कीजिए, जाके जुड़ जाइए। अगर डिस्क्रिप्शन बॉक्स से नहीं जुड़ पा रहे हैं तो आप क्या कीजिए, टेलीग्राम ऐप खोल लीजिए, टेलीग्राम ऐप को, और वहाँ पर JAC Board Board Aabha लिख के सर्च मारिए। JAC Board Board Aabha JAC Board, Board Aabha JAC Board आपको लिख के सर्च मारना है, वहाँ पर जुड़ जाइए। निर्वात में प्रकाश की चाल होती है, speed of light in vacuum is क्या होगा, three into ten power eight metre per second. Metre per second में आंसर कितना होता है, तीन लाख मीटर, तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड होता है। तो यहाँ पे मीटर में three into ten power eight metre per second होगा। ए ऑप्शन इसका सही होगा, याद रखिएगा। चलिए, ध्रुव और वक्रता केंद्र को मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? The line joining the pole and centre of curvature is called क्या कहलाता है? देखिए, एक ऐसे जब कोई लेंस रहता है बच्चों, मैं आपको बता दूं तो यहाँ पे आपका पोल कहलाता है और यहाँ पे आपका वक्रता केंद्र कहलाता है। इसको मिलाने वाली रेखा को क्या कहते हैं? मुख्य अक्ष कहते हैं, जिसको क्या कहेंगे? प्रिंसिपल एक्सिस कहेंगे, है ना। प्रकाश तरंग उदाहरण है, किसका उदाहरण है? तो ये क्या है, थ्री का ऑप्शन, क्या ऑप्शन सही होगा? बी ऑप्शन सही होगा, विद्युत चुंबकीय तरंग है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स है। आपको पता होगा कि जब कोई लाइट रे ऐसे ट्रैवल करती है, इंटर में जाइएगा तब समझ में आएगा। तो इसका इलेक्ट्रिक आपका कंपोनेंट इधर लेते हैं और मैग्नेटिक कंपोनेंट इधर नाइन्टी नाइन्टी डिग्री में होता है, आप इसको देख सकते हैं। एक इलेक्ट्रॉन पर कितना आवेश होता है? तो फोर्थ का ऑप्शन नंबर डी सही दिख रहा है कि one point six into ten power minus nineteen. A charge on an electron कितना होता है? One point six into ten power minus nineteen coulomb. अगला देखिए, एलपीजी का मुख्य अवयव क्या है? तो फाइव का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, नॉर्मल ब्यूटेन एंड एवं isobutane. Main component of LPG is normal butane and isobutane. याद रखते जाइएगा, इन सारी चीज़ों को करते चलिए। प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र क्या होगा? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस यहाँ लिख रहा था chemical formula of plaster of Paris is, है ना। तो क्या होगा? ए ऑप्शन आपका सही होगा, C A S O four half H two O, है ना। कैल्शियम। देख लीजिएगा इन सारे सूत्रों को खास करके जरूर याद रखिएगा, एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे आ रहे हैं, धोने वाला सोडा, है ना, आ, खाने वाला सोडा, इन सारी चीज़ों को याद कर दीजिएगा। शल्य चिकित्सा में टूटी हड्डियों के लिए प्रयुक्त होने वाला रासायनिक पदार्थ क्या है? तो सेवेंथ का ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, प्लास्टर ऑफ पेरिस का यूज किया जाता है। The chemical substances substance used as a cast for setting broken बोन्स इन सर्जरी क्या होगा? Plaster of Paris. अगला देखिए एट्थ नंबर में पूछ रहा है कि अम्लीय विलयन का पीएच मान कितना होता है। बहुत ही आसान है, the pH value of acidic solution ये हर एग्जाम में आ रहा है, तो इसको एक बार देख लीजिएगा। तो एट्थ का ऑप्शन नंबर क्या सही होगा? एट्थ का ऑप्शन नंबर बी होगा, सात से कम। आपको मैंने बताया था कि पीएच स्केल में यहाँ पे सात होता है, बीच में इधर अम्लीय होता है सात से कम, इधर अम्ल रहेगा और इधर क्षार रहेगा जो कि सात से ज़्यादा रहता है, क्षार इधर रहता है, क्षार। याद रखिएगा इन सभी चीज़ों को। दीवारों पर सफ़ेदी करने के लिए किसका उपयोग होता है? तो नाइन्थ का ऑप्शन नंबर क्या सही हो जाएगा? बी ऑप्शन सही हो जाएगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। आपको पता होगा चूना का यूज किया जाता है। चलिए टेंथ नंबर में देखिए पूछ रहा है सोडियम सल्फेट और बेरियम क्लोराइड को मिलाने पर किस रंग का अवक्षेप प्राप्त होता है? तो टेंथ का ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, सफेद प्राप्त होता है। इसका रासायनिक सूत्र आपको घर में लिखना है, बहुत एग्जाम्पल है, जरूरी है। सोडियम सल्फेट NaSO4 और बेरियम क्लोराइड का, तो देखिएगा एग्जाम में घर में लिख के, ये सारे इंपॉर्टेंट है। तो धारा का यहाँ पे इंग्लिश में मैं पढ़ देता हूँ कि what is the colour of precipitate obtained when sodium sulphate and barium chloride are mixed, क्या आंसर होगा? सी ऑप्शन सही हो जाएगा, व्हाइट, है ना। तो नाइन्थ टेंथ का ऑप्शन नंबर क्या सही होगा? सी, व्हाइट, सफेद। धारा का एसआई मात्रक होता है, SI unit of electric current क्या होगा? इलेवन का ऑप्शन नंबर आपका एम्पियर होगा, याद रखिएगा एम्पियर ऐसे लिखते हैं, याद रखिएगा, ये सबको लिखने का तरीका भी होना चाहिए। एम्पियर ऐसे लिखते हैं और इंग्लिश में इसको एम्पियर में ए लिख सकते हैं, इसका सिंबल होता है, है ना। चलिए अगला देखिए क्या पूछ रहा है कि हीरा एवं ग्रेफाइट कार्बन के क्या है? तो कार्बन के ये अपरूप हैं, आपको पता होगा, तो अपरूप इसका आंसर सही हो जाएगा, है ना। अगला देखिए पूछ रहा है कि वास्तविक प्रतिबिंब और तथा आभासी प्रतिबिंब में अंतर लिखना है। Write difference between real image and virtual image. Shortcut में मैं बता दे रहा हूँ कि वास्तविक इमेज प्रतिबिंब उसे कहते हैं जिसका, है ना, आपको क्या हुआ पर्दे में जिसका प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सके, आभासी प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता। आप ध्यान से सुनते जाइए, इसका आंसर आपको याद हो जाएगा। उत्तल दर्पण का उपयोग लिखना है। उत्तल दर्पण का उपयोग आपको पता है कि गाड़ियों, जो भी गाड़ी चलता है उसका साइड मिरर जो लगा रहता है ना, आप जैसा कि लिखा हुआ रहता है, देखिए यहाँ पे गाड़ी अगर आप मोटरसाइकिल चला रहे थे, यहाँ साइड में आपको एक मिरर रहता है, इधर और एक इधर, तो ये वाला जो मिरर दिख रहा है साइड मिरर जिसको लिखते हैं गाड़ियों का, उसमें यूज होता है उत्तल दर्पण। इससे क्या होता है, वस्तुओं की साइज छोटी दिखाई देती है। अब सामान्य आंखों के लिए स्पष्ट दूरी की न्यूनतम दूरी कितनी हो जाएगी? 25 सेंटीमीटर हो जाएगी। तथा वह किस प्रकार का लेंस है? तो याद रखिएगा उत्तल लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस है ये, है ना, यूज होता है। ऐसा आपका आंख में लगा हुआ रहता है लेंस ऐसे करके, याद रखिएगा। और इन सारी सूचक क्या आपको पता होगा, सूचक आपका जो कि अम्लीय और क्षारीय विलयन को पता लगाता है कि कौन सा विलयन क्षारीय है कौन सा अम्लीय है। प्राकृतिक सूचक का उदाहरण आपको लिटमस लिख सकते हैं, उड़हुल लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ये सभी लिटमस, उड़हुल, ये सभी क्या हो गए आपके, लिटमस, उड़हुल, ये सारे हो गए प्राकृतिक सूचक। गंधीय सूचक में आप देख कुछ भी देख लीजिए एक बार, उड़हुल भी इसका आंसर हो सकता है। संतरा तथा टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है? अम्ल वाला, ये बार बार क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, मैं बार बार कर रहा हूँ कि what acid is found in orange and tomato respectively. आपको याद ही कर लेना है कि कौन कौन से अम्ल में कौन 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 से पदार्थ में कौन कौन से अम्ल पाए जाते हैं। मैं एक बार यहाँ बता देता हूँ कि संतरा में आपका साइट्रिक एसिड पाया जाता है, याद रखिएगा मैं कैसे लिख रहा हूँ, लिखने का तरीका भी सही होना चाहिए। साइट्रिक अम्ल पाया जाता है। और टमाटर में क्या पाया जाता है? ऑक्जेलिक। दोनों को याद रख लीजिए आप, मैं हर वीडियो में बोल रहा हूँ कि अम्ल वाला याद रख लीजिएगा, सभी का अम्ल वाला मैं बता देता हूँ शॉर्टकट में, ऑक्जेलिक का लगेगा लास्ट में।
तो एक बार मैं सारी के बता दे रहा हूँ, एक बार आप लिख लीजिएगा, यहाँ पे मैं बता दे रहा हूँ, है ना। तो सारे का अम्ल एक बार याद कर लीजिए, क्योंकि बार बार रिवीजन होना जरूरी है। जो जान रहे हो वो भी देखिएगा ताकि आप रिवीजन कर सके। याद रखिएगा नींबू, नींबू और संतरा, एक बार मैं दोहरा दे रहा हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसलिए हर एग्जाम में आएगा, आपके एग्जाम में आना ही आना ही ये वाला। तो क्या होगा, साइट्रिक अम्ल होता है, याद रखिएगा साइट्रिक। आप हमारे साथ साथ बोलते जाइएगा, उससे आपको याद रहेगा। साइट्रिक अम्ल यहाँ पाया जाता है, आपको याद होगा। अब दूसरा चलिए थोड़ा जल्दी जल्दी मैं बता देता हूँ, इमली, कच्चा आम, इमली और कच्चा आम, थोड़ा सा राइटिंग पे आप ध्यान नहीं दीजिएगा, कच्चा आम आपको समझ में आ रहा होगा, आम ऐसे लिखा है, कच्चा आम। इसमें क्या पाया जाता है, टार्ट्रिक अम्ल, टार्ट्रिक, देखिए मैंने कैसे लिखा है, टा के ऊपर रेफ होगा, टार्ट्रिक अम्ल, है ना। टमाटर, टमाटर में, टमाटर रहा, टमाटर में मैंने अभी बताया ऑक्जेलिक अम्ल, याद हो गया। अगला देखिए सिरका, सिरका में आपको याद रखना है कि एसिटिक अम्ल होता है, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा। सिरका में क्या होता है, एसिटिक, याद रखिएगा एसिटिक ऐसे लिखाएगा। सिरका में आपका एसिटिक अम्ल पाया जाता है, ये भी याद रखने का आपको काम है। अगला चलिए देखते हैं, सिरका के बाद चींटी का डंक में कौन सा होता है, चींटी का डंक भी पूछा जाता है। चींटी का डंक, इसमें आपको याद रखना है, इसका दो नाम है, लेकिन आपको एक किताब में फॉर्मिक दिया तो फॉर्मिक लिख सकते हैं। एक और नाम मैं बता दे रहा हूँ, फॉर्मिक अम्ल लिखिएगा, फॉर्मिक अम्ल, और एक और इसका नाम है मेथेनोइक अम्ल, इसको भी लिख सकते हैं मेथेनोइक अम्ल, ठीक है। ये पाया जाता है चींटी के डंक में, मेथेनोइक अम्ल, ठीक है। और इसके साथ ही साथ आपको याद रखना है, दही में भी पूछा जा सकता है, दही में आपका लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। ये सारी चीज़ें याद रखें, इसलिए मैं यहाँ पे बता दे रहा हूँ, है ना। चलिए, तो यहाँ पे मैंने इन सारी चीज़ों को जो भी ज़रूरी था मैंने बता दिया। जिंक को आयरन सल्फेट के विलयन में डालने से क्या अभिक्रिया होती है, रासायनिक अभिक्रिया लिखना है। तो आपको इसका समीकरण में बता दे रहा हूँ कि रासायनिक अभिक्रिया जेड एन, एक बार मैं यहाँ बता देता हूँ, जेड एन आपका क्या रहेगा, जेड एन आपका सॉलिड रहेगा और प्लस आपका क्या होगा, iron sulphate F E S O four से इसका रिएक्शन होगा कि जो कि एक्वस फॉर्म में रहेगा, एक्वस समझ रहे हैं पानी वाला में, तो इससे आपका अभिक्रिया क्या होगा, विस्थापन अभिक्रिया होगा। ये लिख दीजिएगा कि जेड एन एस और F E S O four में विस्थापन अभिक्रिया होगा, जिसमें Z N S O four बन जाएगा और एफ ई आपका अलग हो जाएगा, है ना। और ये सॉलिड में आ गया और ये एक्वस बन गया, समझ रहे हैं मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। चलिए अब इसमें जीवाश्मी ईंधन क्या है, ये सारी चीज़ों का पढ़िए, जीवाश्मी ईंधन आपको पता होगा, है ना। और विद्युत परिपथ, ये सारी चीज़ें आपको खुद करनी है, मैं जो छोटा छोटा है मैं बता दे रहा हूँ। चलिए ये रिएक्शन जो समीकरण है बैलेंस करने वाला हर बार आ रहा है, ये स्टार करके रखिए, इसका प्रैक्टिस करके चलिए। हर एग्जाम में मैं बता दे रहा हूँ, जितने भी मॉडल सेट का पेपर है सभी में मैं समीकरण को संतुलित कर दे रहा हूँ। तो आप एक बार ध्यान दीजिएगा कैसे संतुलित होगा, संतुलित करने आना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पे F E plus H two O दिया हुआ है और इधर F E three O four plus इधर दिया हुआ है एच टू। तो यहाँ देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो इधर आपको दिख रहा है एफ ई थ्री, इसको पहले हमको क्या करना होगा, इसको हमको सम कराना होगा। तो सम कर, सम करने के लिए यहाँ पे कोई ज़रूरी नहीं है सम करेंगे, यहाँ पे थ्री लगाइएगा, अकेले एफ ई तो काम चल जाएगा।
देखिए एक बार मैं बता देता हूँ कि कहाँ पे आपको मतलब कि लगाना पड़ जाता है, जहाँ पे मतलब सम बनाना पड़ता है ओड को। जैसे यहाँ पे एफ के साथ ओ रहता तो एफ ई ओ थ्री रहता, तो यहाँ पे आपको समीकरण में दो लगा के इसको और इसको क्या करना पड़ता, सम बनाना पड़ता। अभी खैर जरूरत नहीं, यहाँ पे तीन है तो यहाँ पे अकेले है। तो चलिए हम देख लेते हैं ओ एफ ई तीन है तो यहाँ पे तीन लगाने के बाद क्या होता है, तीन यहाँ लगा देते हैं। चलिए तीन लगा दिए। अब देखिए H two O, H two O इधर दो है, इधर हाइड्रोजन दो है। देखिए हाइड्रोजन का अणु मैं गिन रहा हूँ, हाइड्रोजन को दो अणु, इधर भी हाइड्रोजन के दो अणु, तो ये तो बैलेंस है आपका। लेकिन ऑक्सीजन इधर चार है और आपका ऑक्सीजन इधर एक है, तो ऑक्सीजन चार है तो यहाँ पे चार में लगा देता हूँ, है ना। तो चार देख रहे होंगे तो चार लगा दिया। तो इधर देखिए आपका चार दूना आठ आपका एच टू हो गया, तो यहाँ पे आपको चार लगाना पड़ेगा, ठीक है, चार। तो आपको समीकरण बैलेंस हो गया। एफ ई के आगे थ्री लगेगा, एच टू ओ के आगे फोर लगेगा, F E three O four के आगे कुछ नहीं लगेगा और एच टू के आगे फोर लगेगा। पहला में मैंने बता दिया। सेकंड देखिए N A plus O two plus इधर दिया एन ए थ्री ओ, यहाँ पे कैसे बैलेंस करेंगे, देखिए यहाँ पे एन ए थ्री ओ यहाँ पे लगा हुआ है, इसको पहले हमको क्या करना होगा, इसको हम पहले यहाँ पे कर लेते हैं, सम बना लेते हैं। तो टू इधर लगाएंगे तो ओ कितना हो गया, ओ के दो अणु यहाँ पे है, ओ के दो अणु, यहाँ छः हो जाएगा, सिर्फ सोडियम के आगे छः लग जाएगा। देखिए बैलेंस हो गया, छः आगे इधर लग गया, उधर दो। चलिए सी वाला आपको अब कम एक बार ट्राई करना है, सी वाला थोड़ा कठिन है, देखते हैं आपको कौन कौन यहाँ पे कर पाते हैं, अपने घर में कीजिएगा, थोड़ा सा कठिन है, मैं बताऊंगा लेकिन डी के बाद। चलिए डी वाला पहले कर देते हैं। डी वाला में देखिए क्या करना है आपको, यहाँ पे यहाँ पे हाइड्रोजन का तीन अणु, यहाँ पे दो है, तो चलिए इसको हम पहले क्या करेंगे, इसको पहले हम सम बनाएंगे। तो यहाँ दो लिख देंगे आगे, दो दो लिखना है आगे, और यहाँ पे दो लिख दिए तो इसका आगे कितना लगेगा, एन टू टू है, टू है मैच हो गया, लेकिन हाइड्रोजन इधर दो है, इधर छः है, तो यहाँ पे तीन लगा देंगे तो मैच हो गया। यहाँ पे सिर्फ एच टू का आगे थ्री लगेगा और एन एच थ्री का आगे टू लगेगा। अब कैल्शियम, और देखिए ये वाला समीकरण का मैं बैलेंस कर दे रहा हूँ, ट्राई कर लिए होंगे आशा करता हूँ मैं, आप लोग अपने से एक बार ट्राई जरूर कीजिए, कठिन वाला एक दो देता है। तो देखिए यहाँ पे यहाँ पे के ओ एच वाला में क्या होगा मैं बता दूँ कि यहाँ पे के ओ एच वाला में यहाँ पे दो आगे लगेगा, है ना। तो कैल्शियम कैल्शियम पोटेशियम के आगे लग गया दो, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, और एच टू इधर है, है ना। तो सी में इधर और एक बार हम बैलेंस करने के लिए क्या करेंगे, टू इधर लगा देंगे पोटेशियम के आगे, और हाइड्रोजन यहाँ पे देखिए दो और दो चार है, तो यहाँ पे भी दो लगा देंगे। तो देखिए आपका बैलेंस हो गया होगा, है ना। तो ये आपका बैलेंस हो गया है, देख लीजिए कैसे मैंने किया है। चलिए निम्नलिखित यौगिकों के रासायनिक सूत्र पूछा जा रहा है। साधारण नमक का एन ए सी एल होता है, मैं लिख दे रहा हूँ एन ए सी एल। साधारण जल का एच टू ओ होता है, बेंजीन का आपका सी सिक्स एच सिक्स होता है, लिखते जाइएगा आप हमारे साथ। और बेकिंग सोडा का मैं सूत्र बता दे रहा हूँ, बेकिंग सोडा का सूत्र क्या होता है आपको याद होगा, एन सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है। तो क्या हो जाएगा, बेकिंग सोडा का मैं बता रहा हूँ N A N A sorry N A H C O three. अच्छा कभी कभी बेकिंग सोडा का पूछ दे रहा है सोडियम हाइड्रोक्साइड इसका होगा, कभी कभी धोने वाला सोडा का क्या होता है ये भी लिख लीजिएगा। धोने वाला सोडा का मैं बता रहा हूँ N A two C O three sodium chloride carbonate, sodium carbonate. तो ये वाला भी पूछता है तो आप एक बार लिख लीजिएगा, पूछा जाता है इसलिए मैं बता दे रहा हूँ।
चलिए मानव नेत्र का नामांकित चित्र बनाना, ये सारी चीज़ आपको खुद करनी है। यहाँ पे देखिए संरचनात्मक सूत्र बनाने बोला मेथेन का, प्रोपेन का और एथेन का। तो चलिए मैं सबकी सब, सभी का चित्र मैं बता देता हूँ, एक बार आप शॉर्टकट में यहाँ पे देख लीजिएगा। पहले सबसे पहला क्वेश्चन आप क्वेश्चन पेपर में आप समझ पा रहे होंगे, मैं यहाँ पर डायरेक्ट आंसर बता दे रहा हूँ। सबसे पहले दिया मेथेन का, तो मेथेन का क्या होता है फॉर्मूला सी एच फोर, यहाँ याद रखिएगा। इसका सूत्र कैसे बनेगा, सी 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 चार ठो होगा, ए, एक ही sorry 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 C H four है तो एक ही यहाँ पे कार्बन है तो कार्बन एक ही इधर होगा, इधर एक ऑक्सीजन होगा, हाइड्रोजन होगा, इधर एक हाइड्रोजन होगा, सभी एक एक बॉन्ड में जुड़ा हुआ रहेगा, इधर भी हाइड्रोजन हो जाएगा। तो ऐसे आपको चित्र बना देना है, है ना। ये वाला नहीं दिखता है तो मैं अच्छे से कर देता हूँ, हाइड्रोजन ऐसे बनेगा। फिर दूसरा देखिए, दूसरा आपका दिया हुआ है प्रोपेन, देख लीजिएगा ऊपर प्रोपेन दिया हुआ है, है ना, प्रोपेन और एथेन। तो चलिए पहले प्रोपेन का बना देते हैं आपको। प्रोपेन में क्या होगा फॉर्मूला, प्रोपेन में तीन होगा, मेथेन इथेन प्रोपेन, तो सी थ्री एच और थ्री टू जो सिक्स, सिक्स और टू एट हो जाएगा, है ना, तो ऐसे एट हो जाएगा, थ्री और यहाँ पे तीन कार्बन दिखा दीजिए ऐसे ऐसे, और हाइड्रोजन चारों तरफ से फिलअप कर दीजिए। बहुत आसान है ये सारे चित्र, ये सब में बहुत गलती नहीं कीजिएगा, ये सब बहुत ही आसान है मेरे हिसाब से। आठ हाइड्रोजन हो गए गिन लीजिएगा, है ना। अब इसके बाद एथेन दिया हुआ है, तो एथेन में आपको पता है कि क्या होता है, इथेन, इथेन में आपका सी टू एच सिक्स हो जाएगा, समझ रहे हैं। फॉर्मूला क्या होता है, देखिए याद होता है एल्केन का ये होता है, याद रखिएगा, H C N H two N plus two, तो टू इधर लगेगा तो दो दूने चार प्लस दो छः हो जाएगा, तो फॉर्मूला भी याद रखना आपको, काम ये है। चलिए दो हाइड्रोजन कार्बन लगा दिए, इधर से कार्बन का हाइड्रोजन हाइड्रोजन क्या करेंगे, फिल कर देंगे। देख रहे कैसे मैं फिल कर रहा हूँ, हो गया, ये भी सूत्र हो गया। अब देखिए लास्ट सूत्र में क्या बोल रहा है, बेंजीन का। बेंजीन का मैं आपको बता दे रहा हूँ, बेंजीन और क्लोरोब्यूटेन का पूछा हुआ है, तो क्लोरीन का सभी का आप याद रख लीजिए, एग्जाम में आएगा जब, जब हर बार संरचना सूत्र आता है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, सभी का ट्राई कर लीजिएगा। बेंजीन का क्या होता है मैं बता दे रहा हूँ, सी सिक्स एच सिक्स होता है बेंजीन का, याद रखिएगा। इसका चित्र कैसे बनेगा बेंजीन का, मैं एक बार छोटा चित्र बता देता हूँ। इसमें अल्टर मतलब एक एक छोड़ के डबल बॉन्ड होता है, याद रखिएगा। C six H six benzene में एक एक छोड़ के डबल बॉन्ड होता है, एक डबल बॉन्ड यहाँ रहेगा तो एक यहाँ रहेगा, एक यहाँ रहेगा। इसका चित्र चलिए मैं बना देता हूँ कैसे बनेगा। देखिए सी सिक्स एच सिक्स का मैं छोटा सा बना देता हूँ। चलिए देखिए मैं बता देता हूँ सी सिक्स एच सिक्स का कैसे बनेगा। एक कार एक कार्बन यहाँ लगाइए, एक कार्बन यहाँ लगाइए, डबल बॉन्ड यहाँ दीजिए, एक यहाँ पे दीजिए, तीन हो गया, एक चार, आपका चार, फिर यहाँ डबल बॉन्ड पाँच, और एक ऐसे सीधा जुड़ेगा। और यहाँ पे डबल बॉन्ड आपको दिख रहा होगा तीन, दो जगह दिख रहा है, यहाँ पे पाँच ही कार्बन हुआ, एक कार्बन और जाएगा, सॉरी एक बॉन्ड वाला, और इन दोनों के बीच डबल बॉन्ड रहेगा, दिख रहा है। ऐसे चित्र हो गया, छः छः का कार्बन हो गया, और ऐसे चित्र आपका बनेगा, है ना। और बाकी जगह आप हाइड्रोजन दिखा दीजिएगा एक एक जोड़ के, सभी जगह एक एक हाइड्रोजन जुड़ा हुआ रहेगा, ठीक है। एक एक हाइड्रोजन ऐसे जोड़ के दिखा दीजिएगा आप चित्र में साफ सुथरा। अब देखिए यहाँ पे पूछ रहा है कि क्लोरोब्यूटेन कैसे बनेगा, तो क्लोरोब्यूटेन में आपको सूत्र बता दे रहा हूँ, सी फोर एच नाइन और एक क्लोरीन लग जाएगा। तो क्लोरीन कैसे लगेगा देखिए, तो सी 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 और एक क्लोरीन यहाँ जोड़ दीजिएगा, ये क्लोरीन है, ठीक है। और बाकी सभी जगह हाइड्रोजन फिल कर दीजिए, हाइड्रोजन हाइड्रोजन नोट हो हाइड्रोजन आपका नो हाइड्रोजन यहाँ पे फिल होगा।
जिनको चित्र बनाने आता है इनको आसान लग रहा होगा मैं क्या क्या कर रहा हूँ। एक बार आप सभी को घर में ट्राई कर लीजिए, मैंने सारा बता दिया। अब यहाँ पे देखिए बोल रहा है कि कॉपर को लाल भूरे चूर्ण के चित्रानुसार गर्म किया गया, क्या क्या चित्र में होगा। देखिए एक में आपका तो कॉपर ऑक्साइड होगा, मैं आपको बता दूं कि एक में आपका कॉपर ऑक्साइड होगा जो कि गर्म हो चुका है, तो कॉपर का ऑक्सीजन से अभिक्रिया होने के बाद कॉपर ऑक्साइड बनेगा। और जो दूसरा में दिख रहा है वो चाइना डिश है, है ना, चाइना डिश का चित्र में यहाँ पे दिखाया जा रहा है, चाइना डिश है। एक बार वन नंबर में क्या है एक बार आप कंफर्म कीजिएगा, मैं ठीक ही बोल रहा हूँ, काला कलर का हो गया, कॉपर ऑक्साइड ही है। अब देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि मैंने बता दिया एक और दो में क्या इनमें होने वाली अभिक्रिया का नाम भी पूछा गया है, तो इसमें जो अभिक्रिया हो रही है वो रेडॉक्स रिएक्शन हो रहा है, याद रखिएगा रेडॉक्स, रेडॉक्स अभिक्रिया हो रही है, या चयापचय जिसको बोलते हैं हिंदी में, चयापचय लिख लीजिएगा, है ना। अभिक्रिया के लिए संतुलित समीकरण देना है, तो चलिए सी में आपको समीकरण दे देते हैं। तो सी में आपको समीकरण क्या देना होगा कि कॉपर, है ना, कॉपर को क्या किया जा रहा है, गर्म किया जा रहा है, ऑक्सीजन, तो ये ऑक्सीडाइज हो गया, है ना, हवा की उपस्थिति में, तो क्या हो जाएगा, सी यू ओ बन जाएगा ये, ठीक है, याद रखिएगा। ये सॉलिड फॉर्म में था, ये गैसियस फॉर्म में है, है ना, और इधर क्या रहेगा, सॉलिड फॉर्म में ही बनेगा, और ये ब्लैक कलर हो जाएगा, याद रखिएगा ब्लैक कलर, इसका कलर कैसा हो जाएगा, ब्लैक कोटेड। अब देखिए यहाँ पूछ रहा है कि इन, हो गया संतुलित अभिक्रिया करना था तो उसको संतुलित आप कर ही सकते हैं। मैं एक बार फिर लिख देता हूँ, जो जो संतुलित नहीं करना जानते अभी भी एक बार देख लीजिएगा, मिला के टू सी यू होगा, ठीक है, फिर ओ टू होगा, और इधर क्या बनेगा, टू सी यू ओ होगा, सी यू ओ, बैलेंस कर लीजिएगा, बैलेंस कर दिया मैंने। उत्पाद की हाइड्रोजन ऑक्साइड, हाइड्रोजन गैस से फिर अभिक्रिया लिखना है, तो देखिए हाइड्रोजन गैस से फिर अभिक्रिया होगा तो फिर वही वापस कॉपर आपको वापस मिल जाएगा, है ना। सी यू क्या बन गया था, ओ बन गया था, कॉपर ऑक्साइड बन गया था, आपको याद होगा, प्लस एच टू, जब इसको अभिक्रिया कराएंगे तो फिर हमको कॉपर वापस मिल जाएगा। देखिए कॉपर और इधर क्या निकल जाएगा, जल। इसको आप घर में बैलेंस कीजिएगा, बैलेंस करना जरूरी है। चलिए सत्ताईस नंबर क्वेश्चन में देख लीजिए। अच्छा मैं बता दूं कि पुराना वाला में आपका ब्राउन कलर का रहता है कॉपर, याद रखिएगा, लिख दीजिएगा, कॉपर जो आपका है वो ब्राउन कलर का रहता है, भूरा कलर का जिसको बोलते हैं। लेकिन जब कॉपर ऑक्साइड बन जाता है तो ये काला कलर का हो जाता है, है ना। तो जब ऑक्सीजन से अभिक्रिया करेगा तो ये बन जाएगा काला, फिर जब हाइड्रोजन से अभिक्रिया करेगा तो फिर कॉपर मिल जाएगा ब्राउन कलर का, जो कि रहेगा भूरा। अगला देखिए जीव विज्ञान में क्या क्या पूछा हुआ है, मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन होता है, किसमें होता है, तो आपका ट्वेंटी सेवन का ऑप्शन नंबर आपका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ईस्ट में होता है। फिर अगला देखिए the asexual reproduction through budding takes place in yeast हो जाएगा। मानव हृदय में कितने आलिंद और कितने नीले होते हैं, तो अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर क्या सही हो जाएगा, ए ऑप्शन सही हो जाएगा, दो आलिंद और दो नीले, है ना। How many auricles and ventricles are found in human heart, तो दो और ऑरिकल्स और दो वेंट्रिकल्स पाए जाते हैं। वृक्क की रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई क्या है, what is structural and functional unit of kidney, तो ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा। नेफ्रॉन पाया जाता है, आपको पता होगा।
ये कण रक्त का थक्का बनाने में सहायक है। These particles help in clotting of blood. Blood आपका जब बहने लगता है तो आपका क्या होता है, उसको हेल्प करता है कौन थक्का बनाने में। तो थर्टी का आपका ऑप्शन याद होगा, पट्टी कानू आपको खुद पढ़े होंगे, प्लेटलेट्स पट्टी कानू जिसको बोलते हैं। The part this particles help in clotting of blood platelet platelets platelets दिया हुआ है ना, प्लेटलेट्स। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको बता दे रहा हूँ कि आपको पता है कि नहीं, मैं बता दे रहा हूँ कि जब आपको खून बहने लगता है तो विटामिन के जो होता है आपके, जैसे कि सभी बीमारी का जो होता है ना कि आपका रतौंधी हो जाता है तो विटामिन ए काम देता है, लेकिन रक्त का थक्का जमने में अगर जो मदद करता है तो वो विटामिन के है। अगर विटामिन के में कमी होती है तो आपका रक्त का थक्का जमने में आसानी नहीं, दिक्कत होगी। तो विटामिन के इसका होता है, याद रखिएगा। इसे मैं बता दिया जनरल नॉलेज के लिए आप लोगों के लिए। किस वैज्ञानिक को आनुवंशिकी का पिता कहा जाता है? Name the scientist who is known as the father of genetics. तो क्या होगा, थर्टी वन का ऑप्शन नंबर क्या होगा, ये ऑप्शन सही हो जाएगा, ग्रेगर जॉन मेंडल को कहा जाता है। चलिए अगला देखिए, भरना है अमाशय की जठर ग्रंथियां स्रावित करती है। क्या स्रावित करती हैं? तो आपका क्या हो जाएगा, जठर रस, याद रखिएगा जठर रस को स्रावित करती हैं। अगला देखिए पूछ रहा है पादप में जाइलम के लिए उत्तरदायी है। पादप में किसके लिए है? जल के वहन के लिए। ये मैंने आपको पहले भी बताया था, एक बार याद रखिएगा कि जाइलम और फ्लोएम का क्या काम है। जला जाइलम का काम है जल का वहन और फ्लोएम का क्या काम है, भोजन का वहन। यहाँ वहन होगा, मैं माँ लिख दिया हूँ, वहन है ना। भोजन का वहन किसने करता है, जाइलम, ए फ्लोएम। तो याद रखिएगा जाइलम और फ्लोएम का काम क्या क्या है। ऐसे पदार्थों को कहते हैं जो जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित हो जाते हैं। तो फोर्टीन का क्या ऑप्शन, थर्टी फोर का आंसर क्या होगा, जैव निम्नीकरणीय, जो बैक्टीरिया के द्वारा क्या हो जाते हैं, जैव निम्नी करणीय जोड़ दीजिएगा तो निम्नीकरणीय, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जैव निम्नीकरणीय अच्छे से, जैव और निम्नी है ना, निम्नीकरणीय, ये राह है, ठीक है, ये राह है, तो जैव निम्नीकरणीय। तो इस तरह से मैंने जितना भी क्वेश्चन आपको छोटा छोटा था मैंने लगभग करा ही दिया है। तो आप आशा करता हूँ ये वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नौ आबार Board Aabha दो बोर्ड चैनल है हमारे, जितने भी क्वेश्चन पेपर हैं इंपॉर्टेंट मैं यहाँ पे आपको डालते रहता हूँ, बाकी सब्जेक्ट का भी डाल दिया गया है, एक बार आप देख लीजिएगा, है ना। और आपके आने वाले आगामी एग्जाम के लिए बच्चों नौ आभार Board Aabha परिवार की ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद बच्चों।